नमस्कार, आप देख रहे हैं Money9, मैं हूं संदीप ग्रोवर। ट्रेंडिंग स्टॉक्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए रेलटेल का स्टॉक कवर कर रहे हैं ट्रेंडिंग स्टॉक्स में। इससे पहले हमने 26 सितंबर को भी रेलवे स्टॉक्स को कवर किया था। उस समय रेलटेल की बात हमने नहीं करी थी, लेकिन रेलटेल को लेकर आज हमारे दर्शकों की ओर से बहुत सारे सवाल आते हुए नजर आ रहे हैं। मेन सवाल यही है कि क्या रेलवे शेयर बॉटम आउट कर चुके हैं, क्या रेलटेल में भी बॉटम बन चुका है, क्या इसमें फ्रेश खरीदारी कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो के जरिए आपको इस चीज़ का जवाब देने की कोशिश करते हैं। पहले देखिए आज किस तरह का एक्शन बनता हुआ दिखा है, जिस वजह से ये स्टॉक फिर से लाइमलाइट में आता हुआ दिखा है, लोगों के रडार पर लौटता हुआ दिखा है। आज इस शेयर में हमने 10% तक की तेजी बनती हुई दिखी है। आज अगर आप इंटरडे में देखेंगे तो इस शेयर ने चार सौ उनचास रुपये का हाई लेवल टच किया है, जो कि इसका इंटरडे हाई है। और इस तरह ये शेयर आप देखेंगे दो हफ्ते से ज़्यादा की ऊंचाई पर पहुंचता हुआ दिखा है। 8 अक्टूबर को आप देखेंगे तो इंटरडे में शेयर ने तीन सौ पचासी रुपये तीस पैसे का निचला स्तर छुआ था, तो एक रीसेंट बॉटम आप कह सकते हैं या फिर रीसेंट लो है जो कि स्टॉक ने टच किया था, और वहां से अच्छी खासी रिकवरी हो चुकी है। तीन सौ पचासी वाला शेयर ऑलमोस्ट आज साढ़े चार सौ रुपये के आसपास पहुंचता हुआ नजर आया, लेकिन 12 जुलाई को इसने अपना रिकॉर्ड हाई टच किया था छः सौ सत्रह रुपये अस्सी पैसे का, और वहां से अगर आप देखेंगे तो एक तिहाई इस स्टॉक से जो पूरे जो गेन्स हैं वो वाइप आउट हो चुके हैं, यानी कि 33% ये शेयर अपने रिकॉर्ड हाई लेवल से करेक्ट होता हुआ नजर आया है। लेकिन उसके बावजूद भी आप देखिए जो रिकॉर्ड हाई से करेक्शन आया है, आज ये चार सौ बारह रुपये का जो लो बना है वहाँ तक हमने ये कैलकुलेट करके आपको बताया है। और इस गिरावट के बावजूद भी आप देखिए छः महीने में ये शेयर 20%, इस साल करीब साढ़े चौबीस परसेंट उछल चुका है। और पूरा एक साल का अगर आप चार्ट देखेंगे जो हाई लेवल से करेक्शन होने के बावजूद भी ऑलमोस्ट ये शेयर आपको लोअर लेवल से डबल नजर आएगा, करीब सतानवे परसेंट के आसपास की आपको तेजी नजर आएगी। और ज़्यादातर आप रेलवे स्टॉक्स को देखेंगे जो रिसेंट गिरावट हुई उसके बावजूद भी दो गुना या फिर उससे ज़्यादा अच्छे परफॉर्म करते हुए स्टॉक आपको नजर आएंगे, यानी कि एक साल में इन शेयरों में अभी भी काफ़ी अच्छे रिटर्न्स बन रहे हैं अगर आप लोअर लेवल से इन स्टॉक्स को होल्ड कर रहे हैं। अब रेलटेल के कारोबार की अगर आप बात करेंगे तो ये कंपनी टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर मुहैया कराती है। ये सरकारी कंपनी है, न्यूट्रल कंपनी कह सकते हैं आप, और सबसे बड़ी लार्जेस्ट आप कह सकते हैं न्यूट्रल टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइडर है ये कंट्री में। पैन इंडिया इनके पास ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क है, जो कि रेलवे की जो लाइंस हैं उसके आसपास आपको ये नेटवर्क नजर आएगा। तो उस लिहाज से ये कंपनी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बड़ी कंपनी समझी जाती है। और आज की जो तेज़ी है उसके पीछे की वजह समझेंगे तो आपको एक नया ऑर्डर मिला है इस कंपनी को 80 करोड़ रुपए के आसपास का, माड़ा से, यानी कि Maharashtra housing and area development authority से ये कंपनी को नया ऑर्डर मिलता हुआ दिखा है। और पिछले कुछ समय में अगर आप देखेंगे तो इस कंपनी को लगातार नए ऑर्डर्स मिलते हुए दिखे हैं। ये जो ऑर्डर है माड़ा वाला, इसमें आप देखेंगे तो क्लाउड पर इस कंपनी की ओर से माड़ा के लिए एक तो डेटा सेंटर बनाए जाएंगे, साथ ही जो डिजास्टर रिकवरी साइट है वो लगाने के लिए ये जो ऑर्डर है ये कंपनी के पास मिलता हुआ दिखा है। 15 जनवरी 2025।
तक, यानी कि अगले तीन महीने में आप देखेंगे ये ऑर्डर जो है कंपनी को पूरा करना है। और इससे पहले भी आप देखिए जो ऑर्डर विंस का सिलसिला है इस कंपनी के लिए लगातार जारी रहा है। सितंबर में अगर आप देखेंगे तो महाराष्ट्र रूरल डेवलपमेंट से इस कंपनी को एक सौ छप्पन करोड़ रुपए का ऑर्डर मिला था। उससे पहले अगर आप देखेंगे तो अगस्त में Uttar Pradesh police recruitment and promotion board यानी कि यूपी पीबीपीबी से इस कंपनी को करीब तिरपन करोड़ रुपए के आसपास का ऑर्डर मिला था। जुलाई में अगर आप देखेंगे तो रेलवे मंत्रालय से अगर आप देखेंगे तो इनको एक सौ छियासी करोड़ रुपए का ऑर्डर हाथ लगे लगा था। इससे पहले अगर आप देखेंगे जून अंत तक इस कंपनी के पास करीब करीब 4700 करोड़ रुपए की ऑर्डर बुक थी और जितने भी ऑर्डर्स हैं ये जून की जो ऑर्डर बुक है उसके बाद के हैं, यानी कि आप कह सकते हैं कि करीब करीब 5000 करोड़ रुपए के आसपास की ऑर्डर बुक पर फिलहाल ये कंपनी बैठी हुई है। और अगर आप एफ वाई ट्वेंटी फोर की कुल रेवेन्यू देखेंगे तो वो करीब करीब ढाई हज़ार करोड़ रुपए के आसपास की थी। तो उस लिहाज से देखा जाए तो दो गुनी ऑर्डर बुक है जितने रेवेन्यूज उन्होंने पिछले साल यानी कि मार्च में जो वित्त वर्ष खत्म हुआ उसके लिहाज से देखें तो दो गुना ज़्यादा ऑर्डर बुक इनके पास अभी से ही मौजूद है। और अच्छी बात यह भी है कि 30 अगस्त को ही यानी कि करीब एक महीना पहले अगर आप देखेंगे, एक डेढ़ महीना पहले ही इनको नवरत्न कंपनी का भी दर्जा मिलता हुआ दिखा है। तो जो फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस है कंपनी के बोर्ड के पास वो भी बढ़ती हुई नजर आएगी। ये जो नवरत्न कंपनी का दर्जा मिला, इससे पहले ये मिनी रत्न कंपनी थी। तो जिस तरह से इस कंपनी का कारोबार बढ़ रहा है उससे अगर आप देखेंगे सरकार की ओर से भी इनको ज़्यादा ऑटोनॉमस एक जो बोर्ड है वो बनाने की कोशिश की जा रही है, ज़्यादा निवेश से जुड़े फैसले लेने की जो एक स्वतंत्रता है वो इनको देने की कोशिश की जा रही है। तो कितनी बड़ी कंपनी ये बनती हुई दिखी है, इसका फाइनेंशियल परफॉर्मेंस किस तरह का है उसके ऊपर एक बार नजर डाल लेते हैं, जिस वजह से सरकार ने ये फैसला लिया है, इनको महा जो नवरत्न कंपनी का दर्जा दिया गया है। अगर आप इसके रेवेन्यूज देखेंगे, पिछले चार साल का डेटा हमने आपके सामने रखने की कोशिश करी है। वित्त वर्ष 2021 में आप देखें तेरह सौ सैंतीस करोड़ रुपए की आय थी, इनकी रेवेन्यू था, जो कि वित्त वर्ष 2024 में बढ़कर दो हज़ार पाँच सौ अड़सठ करोड़ हो गया, यानी कि ऑलमोस्ट इनके जो रेवेन्यूज हैं पिछले चार साल में डबल होते हुए नजर आए हैं। और ऑपरेटिंग मार्जिन अगर आप देखेंगे उसमें जरूर हमने देखा है कि डेंट आते हुए देखे हैं। चौबीस परसेंट के आसपास के मार्जिन पर ये ऑपरेट करते थे F Y twenty one twenty two में, वो तेईस में घटकर उन्नीस परसेंट हो गया और एफ वाई ट्वेंटी फोर में जो साल खत्म हुआ है वित्त वर्ष उसमें अट्ठारह परसेंट के जो मार्जिन हैं वो नीचे आते हुए दिखे हैं। तो ये जरूर एक चिंता की बात है। लेकिन अगर आप मुनाफे की ट्राजेक्टरी देखेंगे, जिस तरह से इनका रेवेन्यू बढ़ रहा है, कारोबार बढ़ रहा है, उससे मुनाफा भी लगातार एक्सपैंड होता हुआ दिखा है। एक सौ चालीस करोड़ रुपए का नंबर था एफ वाई ट्वेंटी वन में, जो बढ़कर दो सौ आठ करोड़ हुआ। और एफ वाई ट्वेंटी फोर के एंड पर आप देखें मार्च 2024 के अंत तक ये मुनाफे का नंबर बढ़कर ऑलमोस्ट ढाई सौ करोड़ रुपए के आसपास पहुंचता हुआ दिखा है। तो जिस रफ्तार पर इनके रेवेन्यूज बढ़ रहे हैं उसी तरह से आप देखेंगे मुनाफा भी ऑलमोस्ट दो गुना एफ वाई ट्वेंटी वन के लेवल से एफ वाई ट्वेंटी फोर के एंड तक होता हुआ नजर आया है। तो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस में हमने देखा है कि इस कंपनी के काफ़ी अच्छा सुधार देखने को मिला है, जिस वजह से अब सरकार भी इस कंपनी को लेकर काफ़ी कॉन्फिडेंट हो रही है, जिस वजह से नवरत्न कंपनी का दर्जा दिया गया है। लगातार इनकी ऑर्डर बुक एक्सपैंड हो रही है, जिस वजह से हम देख रहे हैं कि एक रिसेंट जो लो बना था तीन सौ पिचासी रुपये के आसपास का, वहां से हमने देखा है कि शेयर में काफ़ी अच्छी रिकवरी देखने को मिली है। पर क्या ये जो रिकवरी हुई है इससे इस शेयर में बॉटम आउट होने के या बॉटम बनने के संकेत बन गए हैं। इस पर हमने आ, मंत्री फिनमार्ट के फाउंडर अरुण मंत्री जी से बातचीत करी। उनका ये कहना है कि फिलहाल अगर आप देखेंगे छोटी अवधि के लिहाज से तो आ, शेयर बॉटम आउट हो चुका है या फिर शेयर का बॉटम बन चुका है, ऐसे संकेत फिलहाल नहीं देखने को मिल रहे हैं। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि 400 410 ये एक ऐसा जोन है जो कि स्टॉक के लिए बहुत ही अहम सपोर्ट का काम करेगा। तो इस चार सौ रुपये का जो लेवल है उसको आप स्टॉप लॉस लगा के इसको छोटी अवधि के जो ट्रेडर्स हैं, जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स हैं, वो जरूर इस स्टॉक को होल्ड करके चल सकते हैं। अगर छोटी अवधि की बात करें तो 475 480 तक के जोन्स के लिए आप इसको होल्ड करके चल सकते हैं। इतने तक हायर लेवल्स पर ये स्टॉक जाता हुआ नजर आ सकता है। तो ये लक्ष्य रखकर, ये टारगेट रखकर आप स्टॉक में बने रह सकते हैं अगर आपके पास ये स्टॉक है और आप शॉर्ट टर्म के ट्रेडर हैं। लेकिन हाँ, ये ज़रूर उन्होंने साफ किया है कि मौजूदा स्तर पर फ्रेश खरीदारी अभी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि स्टार्टिंग में जैसे मैंने कहा कि ये शेयर अभी तक बॉटम आउट नहीं हुआ है, तो फ्रेश खरीदारी से आपको बचना चाहिए, क्योंकि यहाँ से अपसाइड की गुंजाइश ज़्यादा नहीं नजर आ रही है। 475 480 के आसपास ये शेयर जाएगा और आज हमने देखा ही है चार सौ उनचास रुपये का हाई बना है, तो यहाँ से अपसाइड की गुंजाइश कम है, इसलिए जिनके पास हैं वो स्टॉप लॉस लगा लीजिए चार सौ रुपये के आसपास का, जो कि अहम सपोर्ट स्तर है, और चार सौ अस्सी रुपये तक के स्टॉक जा सकता है। वहाँ तक आप चाहें तो स्टॉक को होल्ड करके चल सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, स्टॉक में फिलहाल बॉटमिंग आउट का प्रोसेस नहीं हुआ है, इसलिए फ्रेश खरीदारी से आपको रेलटेल के स्टॉक से बचकर चलना है। तो उम्मीद करते हैं जो सवाल आपके मन में रेलटेल के स्टॉक को लेकर है, जो हाल फिलहाल तेजी बनी है स्टॉक में, क्या उसके बाद फ्रेश खरीदारी करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, उसका जवाब आपको इस वीडियो के जरिए मिल गया होगा। ऐसे ट्रेंडिंग स्टॉक्स पर Money9 का फोकस लगातार जारी है। इन वीडियोस को देखने के लिए आप Money9 के साथ लगातार बने रहिए। नमस्कार।